स्वागत है एक बार फिर से आप सभी साथियों का Drishti PCS के स्टेट एटलस की इस नई वीडियो में। मैं हूं सलमान और आज हम जिस राज्य के बारे में पढ़ने जा रहे हैं वो राज्य है उत्तर प्रदेश। यानी कि मानचित्रों के माध्यम से हम आज उत्तर प्रदेश के उन स्थानों के बारे में पढ़ेंगे जो कि बीते हफ्ते सुर्खियों में रहे हैं। तो एपिसोड की शुरुआत करते हैं बीते एपिसोड के अभ्यास प्रश्न के साथ। अभ्यास प्रश्न था, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। उन्नाव जिले की सीमा पांच जिलों से संलग्न है। Kundra Samudra उन्नाव में स्थित एक झील या ताल है। कूट दिया था केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। तो इस प्रश्न का उत्तर बहुत से विद्यार्थियों ने सही दिया है, लेकिन ऐसे विद्यार्थी जो कि हमारे एपिसोड को पहली बार देख रहे हैं या हमारे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं, तो आप सभी को बता दें कि हम अपने प्रत्येक एपिसोड में एक अभ्यास प्रश्न देते हैं जिसका उत्तर आप सभी को कमेंट सेक्शन में देना होता है। और ऐसे विद्यार्थी प्लेलिस्ट में जा करके हमारे पहले के एपिसोड को भी देख सकते हैं, क्योंकि परीक्षा की तिथि बहुत ही नज़दीक आती चली जा रही है, जिससे कि हमारे सारे प्रोग्राम न केवल स्टेट एटलस ही बल्कि उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित Drishti PCS और, और दृष्टि संस्थान की ओर से जो भी चलाए जा रहे हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो आप सभी को एक काम करना है कि दृष्टि संस्थान के साथ जुड़े रहना है, दृष्टि मीडिया के साथ जुड़े रहना है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा जो भी संभावित प्रश्न है उसको आप सभी यहाँ पर देख सके और अपनी तैयारी को और बेहतर तरीके से कम समय में एक प्रबंधित तरीके से आगे बढ़ा सके। तो इस प्रश्न को उत्तर को देखने के लिए मानचित्र का सहारा लेते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें उन्नाव जिले की बात करें तो उन्नाव जिला कुछ यहाँ पर आप देखें तो मानचित्र पर इस तरह से यहाँ पर स्थित है और इससे संलग्न अगर हम जिलों की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हरदोई, लखनऊ, रायबरेली, फतेहपुर और कानपुर नगर। तो यहां पर स्पष्ट रूप से आप देखें पांच जिले ऐसे हैं जो कि उन्नाव के साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं। तो यहां पर जो पहला स्टेटमेंट है कि पांच जिलों के साथ इसकी सीमा संलग्न है, बिल्कुल सही है। वही Kundra Samudra की बात करें तो यह उन्नाव में ही स्थित एक झील या ताल है। तो यहां से दोनों ही स्टेटमेंट सही हो जाते हैं। तो प्रश्न का सही उत्तर सी होगा। जिन विद्यार्थियों ने इसका उत्तर सी दिया था उनका जवाब बिल्कुल सही है। और आइए देखते हैं कि आज के एपिसोड का पहला सवाल क्या बनाया गया है। सवाल है, उत्तर प्रदेश के रेखा मानचित्र पर पक्षी अभ्यारण्यों को ए, बी, सी एवं डी द्वारा दर्शाया गया है। निम्नलिखित में से किस पक्षी अभ्यारण्य को सही नहीं दर्शाया गया?
नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य, सांडी पक्षी अभ्यारण्य, समन पक्षी अभ्यारण्य, पार्वती अर्गा पक्षी अभ्यारण्य। इन्हें ए बी सी डी के माध्यम से यहाँ पर दर्शा दिया गया है और आपको बताना है कि इन चारों में से वह कौन सा पक्षी अभ्यारण्य है जिसकी स्थिति को मानचित्र पर सही नहीं दर्शाया गया है। तो नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य की अगर हम बात करें तो यह उन्नाव में स्थित है। वहीं अगर सांडी पक्षी अभ्यारण्य की अगर हम बात करें तो यह जो है हरदोई जिले में स्थित है। बात करें समन पक्षी अभ्यारण्य की तो समन पक्षी अभ्यारण्य जो है यह उत्तर प्रदेश के मैनपुरी जिले में स्थित है। वहीं अगर पार्वती अर्गा पक्षी अभ्यारण्य की बात करें तो यह उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले में स्थित है। तो यहां से वह चार जिले आप सभी को पता हो गए कि कौन-कौन से जिले हैं जहां पर इन पक्षी अभ्यारण्यों की स्थिति है। अब इसे बड़े आसानी से आप मैप पर लोकेट कर सकते हैं और ज्ञात कर सकते हैं कि कौन सा पक्षी अभ्यारण्य यहां पर सही रूप से नहीं दर्शाया गया है। तो सबसे पहले उन्नाव की स्थिति जिसे ए द्वारा प्रदर्शित किया गया है इसको देखते हैं। तो उन्नाव की स्थिति यहां पर आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश की राजधानी जो लखनऊ है उसके दक्षिण में है या दक्षिण पश्चिम में हम कह सकते हैं। ये रहा लखनऊ और यहां पर इसकी स्थिति को ए द्वारा दर्शाया गया है, तो जो बिल्कुल सही दर्शाया गया है। वहीं अगर सांडी पक्षी अभ्यारण्य की बात करें जिसे बी जो कि हरदोई है, इसे भी बिल्कुल सही दर्शाया गया, क्योंकि हरदोई की स्थिति अगर हम देखें तो आप देख सकते हैं यह उत्तर पश्चिम में है उन्नाव के, तो इसकी स्थिति भी बिल्कुल सही है क्योंकि यह भी उत्तर पश्चिम में दर्शाया गया है। वहीं समन पक्षी अभ्यारण्य जो कि मैनपुरी जिले में स्थित है इसको सी से दर्शाया गया है। यह गलत है क्योंकि यह जो सी की स्थिति है मानचित्र पर आप देखेंगे तो यह स्थान आगरा है। यहाँ पर आप देखें उत्तर प्रदेश के मानचित्र में तो यह स्थान जो है जहां पर सी की स्थिति को दर्शाया गया है यह आगरा है, जबकि मैनपुरी इसके पूर्व में होगा। यहां पर आप देखें तो इसकी स्थिति कुछ यहां पर होनी चाहिए सी की, जबकि इसकी स्थिति यहां ना होकर के यहां पर है। तो इसलिए जो समन पक्षी अभ्यारण्य है इसको इस मानचित्र पर गलत दर्शाया गया है। तो प्रश्न का सही उत्तर सी हो जाएगा। वही पार्वती अर्गा पक्षी अभ्यारण्य की बात करें, इसे डी द्वारा प्रदर्शित किया गया है या दिखाया गया है। तो डी की स्थिति की अगर हम बात करें, गोंडा, गोंडा यहाँ पर इस कुछ इस तरह से स्थित है, इसे डी द्वारा दर्शाया गया है जो कि बिल्कुल सही दर्शाया गया है। तो प्रश्न का उत्तर यहां से आप अगर मैप से पुष्टि करें तो निकल कर आएगा सी वाला, यानी कि समन पक्षी अभ्यारण्य की स्थिति को इस मानचित्र पर सही नहीं दर्शाया गया है। चर्चा करते हैं अगले प्रश्न पर। सवाल है, उत्तर से दक्षिण की ओर नदियों का सही क्रम है।
शारदा, गोमती, सई, गंगा, इन्हीं चार नदियों को अलग अलग क्रम में व्यवस्थित करके चार विकल्प के रूप में दिया गया है और आपको बताना है कि उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम क्या है। यानी कि उत्तर प्रदेश राज्य में उत्तर की ओर सबसे पहले कौन सी नदी प्रवाहित हो रही, फिर उसके दक्षिण में कौन सी, फिर उसके दक्षिण में, फिर उसके दक्षिण में, इस तरह से आपको व्यवस्थित करके सही क्रम बताना है। तो इसको मानचित्र पर यदि हम देखें तो यहां से देखें, शारदा नदी, गोमती नदी, सई नदी और एक नदी यहां पर दिया हुआ है गंगा नदी। तो गंगा नदी यहां पर है। तो सबसे उत्तर की ओर अगर हम देखें, सबसे पहले अगर इस मानचित्र पर हम देखें तो शारदा नदी आपको देखने को मिलेगी यहां पर सबसे उत्तर की ओर जो प्रवाहित हो रही है राज्य में इस तरह से। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो गोमती नदी मिलेगी, कुछ इस तरह से प्रवाहित हो रही है। इसके बाद आप देखेंगे तो सई नदी आपको मिलेगी, ये सई नदी है जो आगे जाकर के गोमती नदी से मिल जा रही है। और फिर सबसे दक्षिण में यदि आप देखेंगे तो गंगा नदी मिलेगी आपको, यहां पर आप देखें इस तरह से। तो इसका सही क्रम क्या हो जाएगा? सबसे पहले शारदा नदी, एक ही विकल्प दिया हुआ है, इसके अलावा कोई दूसरा विकल्प शारदा नदी से शुरुआत नहीं हो रही है। तो शारदा नदी, गोमती नदी, सई और सबसे अंत में गंगा नदी। यानी कि दिए गए विकल्पों में जो गंगा नदी है वो सबसे दक्षिण की ओर प्रवाहित हो रही थी। यहां से आप देख भी सकते हैं, इसकी पुष्टि यहां से हो जाती है। तो प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ए वाला। अगला सवाल है, मार्कंडेय महादेव मंदिर निम्नलिखित में से किन नदियों के संगम पर स्थित है? गंगा यमुना, गंगा गोमती, गंगा रामगंगा, गंगा या शारदा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें मार्कंडेय महादेव मंदिर की, तो यह जो है वाराणसी से तकरीबन 30 किलोमीटर दूर स्थित कैथी नामक गांव पर स्थित है। कैथी गांव जो है वाराणसी और गाजीपुर के बीच जो राजमार्ग है उसी राजमार्ग के पास स्थित है। और यह जो मंदिर है यह गंगा और गोमती नदी के संगम तट पर स्थित है। इसकी पुष्टि यदि मानचित्र से करें तो आप यहां पर देख सकते हैं। यदि यहां पर आप देखें, यहां पर आप देखें गंगा नदी कुछ इस तरह से आकर के यहां पर गोमती नदी से मिल रही है। यही वो जंक्शन पॉइंट है। और इस पॉइंट को अगर हम मानचित्र पर देखेंगे तो ये जो है यहां पर आप देखें, यह गोमती नदी कुछ इस तरह से प्रवाहित होती हुई आ रही है, जो कि गंगा नदी में मिल जा रहे हैं। और ये स्थान रहा कैथी, और यहीं पर मार्कंडे महादेव धाम है या मार्कंडे महादेव मंदिर है। तो इसकी पुष्टि इस मानचित्र से भी हो जाती है। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा बी वाला हो जाएगा, यानी कि गंगा और गोमती नदी के संगम तट पर मार्कंडे महादेव मंदिर स्थित है, जो कि भगवान शिव से संबंधित एक मंदिर है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? NH-21 जयपुर को बरेली से जोड़ता है। यह राजमार्ग गंगा नदी को पार करके बरेली की तरफ बढ़ जाता है। कूट दिया है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। तो राष्ट्रीय राजमार्ग 21 की अगर बात करें तो यह जयपुर को बरेली से जोड़ता है, यह कथन बिल्कुल सही है। वही जब यह बरेली की तरफ बढ़ता है यानी कि जयपुर से, तो यह गंगा नदी को भी पार करता है। तो दोनों ही कथन सही हैं। प्रश्न का सही उत्तर सी हो जाएगा। इसकी पुष्टि करने के लिए मानचित्र को देख लेते हैं। तो यहां पर अगर आप देखें तो जयपुर यहां पर इस मानचित्र में आपको देखने को मिल जाएगा और यह कुछ इस तरह से ये राष्ट्रीय राजमार्ग 21 कुछ इस तरह से बढ़ रहा है। यदि आप देखें तो यहां से कुछ इस तरह से यह बढ़ते हुए आगे ये कुछ इस तरह से यहाँ पर यह बरेली तक जाता है, यानी कि जयपुर को यह बरेली से जोड़ता है। और यहाँ पर आप देखें तो हल्के लाइट ब्लू कलर की एक नदी प्रवाहित हो रही है। यह जो नदी है यह गंगा नदी है। तो इस मानचित्र से दोनों ही स्टेटमेंट की पुष्टि हो जाती है कि यह जयपुर को बरेली से जोड़ता है और यह गंगा नदी को पार करके बरेली की तरफ बढ़ जाता है। तो प्रश्न का सही उत्तर सी हो जाएगा। चर्चा करते हैं अगले प्रश्न पर। सवाल बनाया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक रामसर स्थलों में शामिल नहीं है? सरसई नवर झील, सूर सरोवर पक्षी विहार, समसपुर पक्षी अभ्यारण्य या पटना पक्षी विहार। अगर बात करें उत्तर प्रदेश में तो उत्तर प्रदेश में 10 रामसर स्थल हैं। यहां पर कमेंट सेक्शन में आप सभी को बताना है कि उत्तर प्रदेश का वह कौन सा स्थान है जो अभी लेटेस्ट इस सूची में शामिल किया गया है, या ये कह लें कि रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है। अगर इन स्थानों की बात करें तो इनमें से पटना पक्षी विहार जो कि उत्तर प्रदेश के एटा जिले में स्थित है, रामसर स्थलों की सूची में शामिल नहीं है। प्रश्न का सही उत्तर डी हो जाएगा। यहां पर यदि देखें एटा जिला कहां पर है तो एटा जिले की स्थिति कुछ यहां पर आप देख सके कुछ इस तरह से स्थित है। इससे संलग्न अगर जिलों की बात करें तो बदायूं, फर्रुखाबाद, मैनपुरी, फिरोजाबाद, मथुरा, महामाया नगर और अलीगढ़।
इसको थोड़ा सा बड़ा करके देखें तो एटा जो है आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर Patna bird sanctuary आप सभी को स्पष्ट रूप से देखने को मिलेगी। तो इस मानचित्र से भी पुष्टि हो जाती है कि जो Patna bird sanctuary है ये एटा में स्थित है और यह उत्तर प्रदेश के रामसर स्थलों में शामिल नहीं, यानी कि उत्तर प्रदेश के जो 10 स्थान हैं जो कि रामसर स्थल में शामिल हैं उसमें से यह एक नहीं है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। सवाल है, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन मुख्यतः राज्य के किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? पूर्व एवं मध्य मैदानी क्षेत्र, पश्चिमी मैदानी क्षेत्र, भाबर एवं तराई क्षेत्र, या सबसे अंत में है ए और बी दोनों, यानी कि पूर्व एवं मध्य मैदानी क्षेत्र और पश्चिमी मैदानी क्षेत्र। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा डी हो जाएगा, यानी कि उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन जो है उत्तर प्रदेश के पूर्व, मध्य एवं पश्चिमी मैदानी क्षेत्र में पाए जाते हैं। इसको अगर मानचित्र पर देखें तो यहां पर आप देखिए ये जो येलो कलर से दिख रहा है ये वेस्टर्न मैदानी क्षेत्र है, यानी कि पश्चिमी मैदानी क्षेत्र है। ये जो ग्रीन कलर से आप देख रहे हैं यह पूर्वी मैदानी क्षेत्र है। तो यहां पर इस तरह के वन पाए जाते हैं। वही जो मध्य मैदानी क्षेत्र है, ये जो लाइट ब्लू कलर से दिख रहा है, यहाँ पर आप देखिए सेंट्रल जोन या जिसे हम मध्य जोन कह लें, यहाँ पर भी कुछ मात्रा में इस तरह के वन पाए जाते हैं। लेकिन मुख्य रूप से अगर हम बात करें तो इनका जो संकेंद्रण है वेस्टर्न प्लेन जोन यानी कि पश्चिमी मैदानी क्षेत्र में, इसके अलावा ईस्टर्न प्लेन जोन यानी कि ईस्टर्न जो मैदानी क्षेत्र है यहाँ पर ये ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ मध्य क्षेत्र में भी इस तरह के वन उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं। तो यहाँ से प्रश्न का उत्तर जो हो जाएगा ए और बी हो जाएगा। और इस तरह के जो वन है या पर्णपाती वन की अगर बात करें तो यहाँ पर जो प्रमुख वृक्ष है वो साल का वृक्ष है। इसके अलावा यहाँ पर नीम, अमलताश, पीपल आदि के वृक्ष प्रमुख रूप से पाए जाते हैं, लेकिन इनमें जो सबसे मुख्य वृक्ष माना जाता है वो साल का वृक्ष माना जाता है। चलिए एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। सवाल है, उत्तर प्रदेश में सबसे कम साक्षरता वाले जिलों का पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम है। श्रावस्ती, बलरामपुर, बहराइच, यह तीन जिले हैं। इनको अलग अलग क्रम में व्यवस्थित करके चार विकल्पों के रूप में दर्शाया गया है और आपको बताना है कि इनका पश्चिम से पूर्व की ओर सही व्यवस्थित क्रम क्या होगा। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का सबसे कम साक्षरता दर वाला जिला, या यह कहें कि उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जिला है जहां पर सबसे कम साक्षर लोग पाए जाते हैं, तो वह जिला जो है श्रावस्ती है। अब चूंकि अगर हम विकल्प में देखें तो श्रावस्ती जो है ए वाले विकल्प से शुरू हो रहा है, इसके अलावा किसी भी विकल्प में श्रावस्ती से शुरुआत नहीं हो रही, तो प्रश्न का सही उत्तर इस हिसाब से ए हो जाना चाहिए। लेकिन इन जिलों में भी हमें पश्चिम से पूर्व की ओर व्यवस्थित करना है। तो अगर हम मानचित्र पर देखें तो श्रावस्ती की तुलना में बहराइच जो है पश्चिम की ओर पड़ेगा।
तो यहाँ पर बहराइच से शुरुआत होगी। तो बहराइच की अगर बात करें तो इसमें बी और डी वाला विकल्प जो है बहराइच से शुरू हो रहा है। लेकिन अगर हम देखें पश्चिम से पूर्व की ओर तो इन दिए गए विकल्पों में आप देखें तो बहराइच, उसके बाद श्रावस्ती और उसके बाद बलरामपुर। तो पश्चिम की ओर सबसे पहले जो हो जाएगा बहराइच हो जाएगा, उसके बाद श्रावस्ती हो जाएगा और उसके बाद जो है बलरामपुर हो जाएगा। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वह कौन सा होगा? बी वाला हो जाएगा। सबसे पहले बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर। लेकिन जो सबसे कम साक्षर जिला है उत्तर प्रदेश का वह श्रावस्ती है, उसके बाद बहराइच है और उसके बाद बलरामपुर है। अब चूंकि प्रश्न में यह दिया हुआ है कि पश्चिम से पूर्व की ओर हमें इसे व्यवस्थित करना है, तो इसका सही क्रम पश्चिम से पूर्व की ओर यह हो जाएगा। अगला सवाल बनाया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र योजना बोर्ड एनसीआरपीबी का गठन उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया था। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में उत्तर प्रदेश के सात जिले शामिल हैं। कूट दिया है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। तो अगर बात करें इस बोर्ड की, यानी कि एनसीआरपीबी जो है इसका गठन जो है वर्ष उन्नीस सौ पचासी में किया गया था, ना कि वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया था। तो यहां से पहला कथन गलत हो जाता है, यहां पर उन्नीस सौ पचासी होना चाहिए। वहीं बात करें एनसीआर के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के कितने जिले शामिल हैं, तो सात ना होकर के बल्कि आठ जिले हैं। और आइए देखते हैं कि वह कौन-कौन से जिले हैं जो कि NCR region में शामिल किए गए हैं। तो उत्तर प्रदेश के कौन-कौन से जिले हैं? शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, गाजियाबाद, हापुड़, गौतम बुद्ध नगर और बुलंदशहर। यह वो आठ जिले हैं जो कि उत्तर प्रदेश के हैं और इन इन्हें एनसीआर यानी कि नेशनल कैपिटल रीजन में शामिल किया गया है। और इसके अंतर्गत कौन-कौन से राज्य हैं उनमें अगर देखें तो मुख्य रूप से हरियाणा, उत्तर प्रदेश और राजस्थान शामिल हैं। तो हमें उत्तर प्रदेश की अगर बात करनी है तो उत्तर प्रदेश के आठ जिले शामिल हैं। तो यहां से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा डी वाला हो जाएगा। दोनों ही स्टेटमेंट गलत है क्योंकि एनसीआरपीबी जो बोर्ड है उसका गठन उन्नीस सौ पचासी में किया गया था और उत्तर प्रदेश के साथ नहीं बल्कि आठ जिले इस रीजन के अंतर्गत शामिल किए गए हैं। अगला सवाल आप सभी के लिए अभ्यास प्रश्न है जिसका उत्तर आप सभी को कमेंट सेक्शन में देना है। तो सवाल बनाया गया है निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। NH-27 यानी कि राष्ट्रीय राजमार्ग सत्ताईस झांसी जिले से राज्य में प्रवेश करता है। यह राजमार्ग छह राज्यों से गुजरता है। कूट दिया है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। तो क्या होगा इसका सही उत्तर? जल्दी से कमेंट सेक्शन में दर्ज कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नए सवालों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। शुक्रिया।